फाइनली पहुंच चुके हैं, कैसा लग रहा है?
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा मेहनत के बाद हम changla pass आए हैं। बहुत ही अच्छा नज़ारा है, ये देखिए, ये नज़ारा दिखाइए, ये नज़ारा,
ये वाला ग्लेशियर काफ़ी खूबसूरत।
हे हेलो एंड हाय दोस्तों, स्वागत है आप लोग को इस नए वीडियो में। मेरा नाम है हिम्मत रीगल। जैसे कि आप लोगों ने देखा रहेगा कि लास्ट वीडियो में हम लोग पहुंच चुके थे durbuk. जब हम लोग durbuk पहुंचे तो हमें पता चला कि यहाँ से बहुत ज़्यादा नज़दीक है chang la. दोस्तों आप लोग को ये बता दूं कि chang la हाईएस्ट मोटरेबल पास में से टॉप 10 के अंदर आता है, जिसकी हाइट है 5360 मीटर।
और मैं हूँ ladakh राइड में साइकिल से, और अभी हम लोग हैं durbuk में, और हम लोगों ने कैंपिंग किया था यहाँ पे। और हाँ, हम लोग जा रहे हैं chang la की ओर, मतलब सब सामान इधर ही रख देंगे, साइकिल पूरा खाली रहेगा। तो हम लोग जाएंगे यहाँ से chang la की ओर। chang la यहाँ से 20 किलोमीटर ऑफ हिल है, पूरा चढ़ाई है। देखते हैं कितना टाइम लगता है, पर हम निकल रहे हैं chang la की ओर। और तीसरे नंबर पे आता है वो सबसे हाई पासेस मोटरेबल पास में, तो जाना तो बनता है, भले ही durbuk से जाएं, ठीक है। तो हाँ, यहाँ पे कैंपिंग किया था हमने, तो यहाँ पे ही हम लोग सब सामान छोड़ देंगे।
तो दोस्तों हम लोग जब ladakh में थे ना, तो हम लोग हो चुके थे यूज टू। मेरा कहने का मतलब है कि ladakh में देखो यार, हम लोग कहीं पे भी चले जाते थे साइकिल रख के बिना लॉक लगाए हुए, तो क्लाइंबिंग करने निकल जाते कोई माउंटेन में, चोरी चकारी मतलब ऐसा कुछ हमारे साथ कुछ हुआ ही नहीं, घटना ऐसे कुछ हुआ ही नहीं। तो हम लोग ना ऐसे ऐसे ना हमारा बिलीफ सिस्टम ऐसे काम कर रहा था कि यहाँ पे कुछ ऐसा होने वाला नहीं है। तो मैं इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि हम chang la जाने से पहले हमने जहाँ पे कैंपिंग किया था durbuk में, वहीं पे हम लोगों ने कैंप और पूरा सामान उसके अंदर रख के निकल गए थे, साइकिल खाली साइकिल लेके।
तो हम लोग यहीं पे छोड़ के जा रहे हैं अपना कैंप, तो आगे की ओर निकल रहे हैं। और यहाँ से सीधा जाना है हमें, फिर ऊपर चढ़ाई चढ़ना है।
फिर हम लोगों ने पास ही में एक ढाबा था और वहाँ पे हम लोगों ने नाश्ता किया।
चाय नाश्ता करने के बाद हम निकल चुके हैं chang la की ओर। यहाँ से 31 किलोमीटर है। मैंने सोचा था कि 20 किलोमीटर है, पर नहीं, 31 किलोमीटर। Never give up. और यहाँ से चढ़ाई है पूरी ऊपर तक। How the जोश man,
high level, high.
High level पे जा रहे हैं। और हाई जल्दीबाजी में हम लोग मतलब durbuk से पानी लाना भूल गए थे, पर हमें पानी यहाँ पे मिल गया। तो अब हम आगे की ओर निकल रहे हैं। कुछ हम लोगों ने 10 किलोमीटर राइड कर चुके हैं, अब 20 किलोमीटर राइड और भी बाकी है। हम चढ़ तो रहे हैं अब हिल में, हालत ख़राब है, एनर्जी डाउन, पर हमको जाना है वो वहाँ पे आगे जो दिखाई दे रहा है आपको।
भैया।
durbuk से chang la की ओर जाओगे आप तो थोड़ी सी आपको ख़राब रोड मिलेगी यहाँ पे, और चढ़ाई तो है ही है उसके ऊपर, और काफ़ी बढ़िया और राइडिंग के लिए बहुत खूबसूरत जगह है। यहाँ से निकल के जाना रहेगा I think, मुझे यही लगता है, क्योंकि आगे का हमें पता नहीं है, पता है नहीं आगे का। और हमारे भाई साहब जो थक चुके हैं, वैसे हम भी थक चुके हैं, और ऊपर ये माउंटेन देखकर थोड़ी सी हमें आंखों को सेकने को मिल रहा है, तो काफ़ी बढ़िया लग रहा है। तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, कुछ चढ़ाई करने के बाद थोड़ी सी एनर्जी की कमी हो चुकी है। हम खा रहे हैं बिस्किट। तब तक आप देखिए ये टाइम लैप्स। तो नाश्ता करने के बाद अब हम निकल रहे हैं आगे की ओर। देखते हैं कितना टाइम लगता है। अभी भी मुझे लगता है कि 20 किलोमीटर I think अभी भी है। देखते हैं आगे जाके।
हमारे साइकिल में लोड नहीं था, फिर भी हम थके हुए थे, क्योंकि पता नहीं वहाँ पे ना ऐसे इतना ज़्यादा ऑक्सीजन लेवल कम था कि हम थोड़े ही दूर जा रहे थे, फिर मतलब थक जा रहे थे, फिर बैठ के जाना पड़ रहा था आगे की ओर। फिर फाइनली हमें एक ताल मिला।
तो अभी हम लोग chang la की ओर जा रहे हैं, पर अभी पहुँचे नहीं है वहाँ पे। उससे पहले एक छोटा सा लेक था, तो काफ़ी ब्यूटीफुल व्यू, उसमें मेरा फोटोग्राफी मतलब साइकिल के साथ फ़ोटो क्लिक करना था, तो मैं यहाँ पे रुक गया और पीछे का नज़ारा देख सके, काफ़ी खूबसूरत है।
बहुत खूबसूरत सा व्यू यहाँ पर से मिल जाता है। और यहाँ पे थोड़ा सा एडवेंचर करने के लिए लेक में आप मतलब क्या बोलते हो उसको, नौका चला सकते हैं, पता नहीं, हाँ अभी बंद है। तो ये है यहाँ का खूबसूरत नज़ारा, बिल्कुल भी बहुत खूबसूरत नज़ारा, काफ़ी खूबसूरत व्यू है। पर हम अभी भी पहुँचे नहीं हैं, पहुँचना भी बहुत टाइम है। काफ़ी ऑफ हिल है, हालत ख़राब हो रही है। और ये नतीजा है हाई स्पीड का। देखो हाई स्पीड नहीं चलाने का गाड़ी। ये नज़ारा देखो, खूबसूरत नज़ारा है ना, काफ़ी खूबसूरत, मुझे बहुत पसंद आया। आप लोग को होप आप लोग को भी पसंद आ रहा हो ये व्यू। और ऐसे में साइकिलिंग करना मेरा तो ड्रीम था। चलती फिरती प्रदूषण का दुकान, पता नहीं ये इस खाली सुनसान जगह पे क्या कर रहा है। I think अब हम लोग पहुंचने वाले हैं। ये नज़ारा काफ़ी ब्यूटीफुल है।
बेचने लाता है मगर नहीं है।
ठंडी की वजह से काला पड़ गया बंदा। तो चाय पीने के बाद यहाँ से आगे क्यों निकलते हैं। अब 7 किलोमीटर है, I think 7 kilometre ride करना बाकी है chang la पहुँचने के लिए। चाय नाश्ता करने के बाद निकल चुके हैं फिर से chang la की ओर। chang la ज़्यादा दूर नहीं है और यहाँ के व्यू काफ़ी खूबसूरत है, खूबसूरत। अब कुछ 5 किलोमीटर रह गया है यहाँ पे आगे सामने जाना हमें। और यहाँ पे ठंडी बढ़ चुकी है, जो हमने ग्लव्स पहने हैं इसीलिए। और ये रोड भी ऐसे करके घूम के जा रहा है, फिर ऐसे करके ऊपर से होते हुए वहाँ जाएगा, पता नहीं। पर मौसम काफ़ी क्लियर हो चुका है और काफ़ी खूबसूरत भी। और क्या बोलती पब्लिक?
How's the जोश हाई लेवल पे है।
हाय हाय। <laughs> और बताओ यहाँ तक का सफ़र क्या है?
सफ़र बहुत ही मज़ेदार।
अभी 5 किलोमीटर है, कर पाओगे?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल जाएंगे अभी, जोरदार झटका लगा के।
चलो। हाँ, हम लोग आए थे यहाँ से, ये एकदम से ये वाला मोड़ मोड़ते हुए, ये वाली चढ़ाई चढ़ते हुए हम जा रहे हैं यहाँ पे। बस ज़्यादा दूर नहीं है, बस अब ज़्यादा से ज़्यादा 2 किलोमीटर।
तो लेडीज़ एंड जेंटलमैन, फाइनली हम लोग chang la पहुंच चुके हैं। तो ये है यहाँ पे का व्यू, जो आप लोग को 360 व्यू दिखाऊं तो काफ़ी खूबसूरत। तो फाइनली पहुंच चुके हैं, कैसा लग रहा है?
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बहुत ही बहुत ही बहुत ही ज़्यादा मेहनत के बाद हम changla pass आए हैं। बहुत ही अच्छा नज़ारा है। ये देखिए, ये नज़ारा दिखाइए, ये नज़ारा देखिए।
ये वाला ग्लेशियर काफ़ी खूबसूरत है और ये चांगला बाबा टेम्पल है। और यहाँ पे जो है लिखा रहता है, पर यहाँ पे पेंटिंग हो रही है। तो मैं आपको बता देता हूँ, chang la 17,688 फीट ऊंचाई पे है। ये थर्ड हाईएस्ट मोटरेबल पास है इंडिया में, पता नहीं वर्ल्ड में मेरे को पता नहीं है, पर हाँ third highest motorable pass Changla. हम पहुंच चुके हैं, तो जाते हैं थोड़ा दर्शन कर लेते हैं चांगला बाबा टेम्पल में, फिर इसके बाद रिटर्न होते हैं। तो chang la पहुंच चुके हैं, अभी इंफॉर्मेशन का टाइम, ठीक है। अब हम लोग तो durbuk से आए हैं, durbuk से जब यहाँ तक आओगे तो एकदम खड़ी चढ़ाई मिलेगी, ठीक है। तो अगर साइकिल से आ रहे हो आप बीच में कैंपिंग कर सकते हो। कैंपिंग करने का बहुत सारा जगह पे जगह है कैंपिंग करने के लिए, और नज़ारे काफ़ी खूबसूरत हैं, वीडियो में आपने देखा रहेगा, ठीक है। और आप लोग कैंपिंग साथ में लेके आना अगर durbuk से यहाँ तक के आ रहे हो तो। हमको चूरू का हमें पता नहीं है क्योंकि durbuk से हम लोग आए हैं, फिर यहाँ से हम लोग जाएंगे पेंगोंग की ओर, तो आप लोग आराम से आ सकते हो। तो आप लोग को मतलब कुछ 30 किलोमीटर के बाद आपको कुछ खाने के सामान के लिए रेस्टोरेंट मिल जाएंगे durbuk से आने के बाद, ठीक है। तो हाँ, तो ये था इंफॉर्मेशन टाइम, मतलब ज़्यादा कुछ नहीं, आप आ जाओ, नज़ारे का एंजॉय करो, काफ़ी खूबसूरत है। कुछ 40 किलोमीटर का राइड है, 34 किलोमीटर लिखा है, पर मेरे को ऐसा लग रहा है कि 40 किलोमीटर तक का है। यहाँ पे सर भी यही बोल रहे थे। तो हम हैं chang la में। अब इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। होप you like it, और हाँ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय। तो chang la से हम लोग निकल चुके हैं durbuk की ओर रिटर्न। काफ़ी मज़ा आया इस जर्नी में।